नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह अपने YouTube channel Nirala construction में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आपके लिए डेली एक घर का डिज़ाइन शेयर करता हूं। तो आज मैं आपके साथ जो घर का डिज़ाइन शेयर कर रहा हूं वो दोस्तों बहुत ही प्यारा सा घर है। और सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों इसका एरिया में कि ये कितना एरिया में बना हुआ है। तो ये घर दोस्तों 25 फीट बाई 30 फीट के एरिया में बना हुआ है, मतलब 750 स्क्वायर फीट में ये घर बना हुआ है। अगर आप भी ऐसा घर बनवाना चाहते हैं तो आपके पास 25 फीट के आसपास चौड़ाई वाला ज़मीन है तो आप आसानी के साथ दोस्तों इस डिज़ाइन को अपने घर में बनवा सकते हैं। दोस्तों, मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूं, तब जाके आपको डेली एक डिज़ाइन शेयर कर पाता हूं। तो इस वीडियो के लिए मैं मात्र 1000 लाइक का दोस्तों आप लोगों को टारगेट दे रहा हूं, क्योंकि दोस्तों मुझे आप लोगों से कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ आपका प्यार चाहिए। और आप प्यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और मेरे वीडियो को लाइक करके ही दे सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और डिज़ाइन के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों लेफ्ट साइड से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो लेफ्ट साइड में देखेंगे दोस्तों तो आपको दोस्तों ये सीढ़ी रूम देखने को मिलता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। आप स्क्रीन के लेफ्ट साइड में देखेंगे तो एक लंबा सा दोस्तों डिजाइन मिलेगा, जहां पे दो दोस्तों ग्लास का यूज करके लगभग सात फीट बाई तीन फीट का जो आपको ग्लास वाला वर्क दिख रहा है वो दोस्तों सीढ़ी रूम है। ऊपर में दोस्तों करकट भी लगा हुआ है, जिससे आप आसानी के साथ अल्बेस्टर से पकड़ पाते हैं कि ये सीढ़ी रूम है। उसके बगल में देखेंगे तो दोस्तों किचन है, जिसका यहाँ पे बॉक्स डिजाइन बनाया हुआ है विंडो में। और उसके ऊपर दोस्तों देखेंगे तो गोलाकार दोस्तों है, जो एडजस्ट फैन के लिए यहाँ पे जगह अलॉटेड किया गया है, जो घर के बिल्कुल मिडिल पॉइंट में है। उसके बगल में दोस्तों देखते हैं छत की तरफ, तो आपको जो छत के ऊपर दोस्तों जो हम लोग parapet wall बनाते हैं वहां पे भी रेक्टेंगुलर शेप का डिजाइन बनाया हुआ है, जिसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। उससे पहले हम लोग देख लेते हैं दोस्तों इस घर का जो आपको गैलरी मिलता है उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। जो बालकनी है उसके बारे में देखेंगे तो दोनों तरफ से स्टेप डिजाइन बनाया गया है दोस्तों, और उसमें रेलिंग भी लगा हुआ है, जो कि आयरन का यहाँ पे रेलिंग लगा हुआ है। और उसके नीचे देखेंगे तो थ्री स्टेप डिजाइन आपको गोलाकार शेप में मिलता है, और जो रेलिंग लगा हुआ है वह भी गोलाकार शेप में है दोस्तों लगा हुआ है। उसके नीचे देखेंगे दोस्तों, मैं वीडियो आप थोड़ा स्लो कर दिया हूं ताकि आपको सारी बातें समझ में आए अगर इस टाइप का आप घर बनवाना चाहते हैं तो।
उसके नीचे देखेंगे तो आपको मेन एंट्रेंस मिलता है, जहाँ पे आपको कुछ आदमी दिख रहे हैं और उसके बगल में देखेंगे तो आपको विंडो है, जिसके ऊपर में देखेंगे तो कुछ अपोजिट भी टाइप का डिज़ाइन बनाया हुआ है, जिसके ऊपर में भी स्टेप डिज़ाइन बनाया हुआ है। अगर आप वीडियो को और स्लो करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो देखिए दोस्तों कितना अच्छा ऊपर वाला दोस्तों जो पार्ट है उसको भी देख लीजिए, जो छत सब छत के सबसे ऊपर वाला पार्ट है, जो parapet wall है उसको देखिए, दो रेक्टेंगुलर शेप का यहाँ पे आपको डिजाइन देखने को मिल रहा है और उसके बीच में लोग दोस्तों लगभग एक फीट लंबा और पाँच इंच चौड़ा दोस्तों ब्रिक वर्क से ही यहाँ पे दो लंबा टाइप का डिजाइन बनाया गया है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं वीडियो को काफ़ी धीरे किया हूँ ताकि आपको सारी बातें समझ में आए। अगर आपको ये घर पसंद हो, अगर आप बनवाना चाहते हैं तो अगर इसका नक्शा भी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं इसका नक्शा भी दोस्तों आप लोगों की अपलोड कर दूंगा। तो एक बार देख लीजिए दोस्तों, कुछ इस टाइप से डिज़ाइन है। ये देखिए, मैं एक बार पूरा ऊपर तक ले जाता हूं ताकि आपको फिर से दोस्तों समझ में आ सके कि किस टाइप का दोस्तों डिज़ाइन बनाया गया है। ये देखिए, मैं ऊपर से लेकर पूरा नीचे तक आपको डिज़ाइन दिखा दिया। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। बात करते हैं कलर का, तो दोस्तों color combination के लिए यहाँ पे ज़्यादा कलर का यूज़ नहीं किया गया है, मात्र एक कलर का ही यहाँ पे यूज़ किया गया है। अगर आप चाहें तो अपने मन पसंदीदा कलर भी दोस्तों इस घर में लगा सकते हैं, जिससे इस घर का जो खूबसूरती है वो थोड़ा बहुत और भी इंक्रीज हो सकता है। लेकिन यहाँ पे जो सिंगल कलर का यूज़ है वो भी दोस्तों काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है, जैसा कि आपको भी शायद पसंद ये कलर आ रहा होगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर इसी तरह का आप और ज़्यादा वीडियो देखना चाहते हैं, डेली एक नया डिजाइन देखना चाहते हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्रभात कुमार को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।